हलो दोस्तों यह मारे पास question given है if f of x is equal to x square minus 6x plus 12 and f of f of x is equal to 259 then x is equal to 8 x की value में find out करनी है पचली देखते हैं यहां देखे मारे पास given है f of x is equal to x square minus 6x 12 को हम लोग लिख सकते हैं plus 9 plus 3 यह मारे पास हो जाएगा x minus 3 का whole square plus 3 यहां से मारे पास आ गया है f of x is equal to x minus 3 का whole square plus 3 अब यहां से अगर हम f of f of x की value लिखें ति मारे पास हो जाएगा यहां पर देखे एक्स की जग्रम पर हम x minus 3 का whole square plus 3 put कर देंगे ति हो जाएगा x minus 3 का whole square plus 3 minus 3 का whole square plus 3 यहां देखे 3 से 3 cancel हो जाएगा यहां से मारे पास आ जाएगा x minus 3 इसके whole power of 4 plus 3 अब यहां पर देखे f of f of x की value मारे पास देखे 259 यहां पर put कर देंगे ति हो जाएगा 259 यहां से मारे पास आ जाएगा x minus 3 इसके whole power of 4 is equal to 256 x minus 3 इसके whole power of 4 is equal to यह मारे पास हो जाएगा 4 to the power of 4 यहां से मारे पास आ जाएगा x minus 3 is equal to plus minus 4 x minus 3 is equal to plus 4 and x minus 3 is equal to minus 4 यहां से मारे पास x की value आ जाएगी 7 और यहां से x की value आ जाएगी minus 1 यहां हमारा answer है दोस्तों अगर वीडियो आप अच्छा लगावाँ तो प्लीज वीडियो को नाइक करतीजिए थैंक्स पर वाचिंग वीडियो